कोई भी डीप इस पे आता है तो बाइंग होते हुए दिखाई पड़ रहा है ये निफ्टी के ऊपर। मार्केट में एक ज़बरदस्त फॉल के बाद आज एक अच्छी रिकवरी देखने को मिला, अच्छा रिवर्सल देखने को मिला। बात करेंगे ये जो रिवर्सल आई है ये कितना टिकाऊ है और कहाँ तक ये रिवर्सल जा सकता है, ये रिकवरी हो रही है कहाँ तक जा सकता है। Hello all, this is Kumar Chandan, welcome to Stock Fixers. चलिए हम बात करते हैं निफ्टी की। निफ्टी के ऑप्शन डेटा का हम लोग डिस्कशन करेंगे और सेंटीमेंट देखेंगे और फाइंड आउट करने की कोशिश करेंगे कि यह रिवर्सल है कहाँ तक जाएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले निफ्टी की क्लोजिंग हम लोग देख लेते हैं। 19,047 के ऊपर इसकी क्लोजिंग है। अच्छी बात है कि 19,000 के ऊपर एक क्लोजिंग मिली है और हम लोग सेकेंड नवंबर की एक्सपायरी का डिस्कशन यहाँ पे कर रहे हैं। आइए अब देखते हैं कि पोजीशन कहाँ बनते हुए दिखाई पड़े हैं कॉल साइड में। तो आप देखेंगे इस जगह वन लाख थर्टी थाउजेंड लॉट्स का ओपन इंटरेस्ट आपको खड़ा दिखेगा, सिक्सटी थाउजेंड लॉट्स का ओपन इंटरेस्ट आपको यहाँ पे एडिशन दिखाई पड़ेगा और नाइनटीन थाउजेंड टू हंड्रेड का ये आपका स्ट्राइक है। इसके बाद अगर आ, इसके नीचे ऊपर की तरफ इधर जाते हैं तो देखेंगे कि यहाँ पे उतना स्ट्रॉन्गर कोई भी और रेसिस्टेंस आपको नहीं दिखाई दे रहा है। यहाँ पे कुछ रेसिस्टेंस है और ये यहाँ पे उसके बाद जो अगला रेसिस्टेंस आपको दिखाई दे रहा है ये one lakh twenty thousand lots का ओपन इंटरेस्ट आपको इस जगह दिखेगा। थर्टी थ्री थाउजेंड का एडिशन है, नाइनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड का ये स्ट्राइक है। मतलब अगर ये नाइनटीन थाउजेंड टू हंड्रेड का जो स्ट्राइक है निफ्टी के लिए, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट लेवल होने वाला है, रेसिस्टेंस होने वाला है। इसके ऊपर अगर टिकेगा तो हमें 300 पॉइंट की ज़बरदस्त रैली एक देखने को मिल सकती है अभी तक। दूसरी तरफ अगर बात करें कि सपोर्ट हमें किधर देखने को मिल रहा है तो एक सपोर्ट आपको इस जगह दिखाई पड़ेगा, one lakh eight eight thousand lots का ओपन इंटरेस्ट आपको यहाँ दिखेगा, फिफ्टी वन थाउजेंड लॉट्स का एडिशन है, नाइनटीन थाउजेंड का स्ट्राइक है। तो यहाँ पे एक सपोर्ट देखने को मिल रहा है। इसके नीचे फॉल कर गए तो हमें एक नाइन्टी वन थाउजेंड लॉट्स का ओपन इंटरेस्ट यहाँ पे देखने को मिलेगा, एटीन थाउजेंड नाइन हंड्रेड का स्ट्राइक। इसके नीचे जाएंगे तो नाइन्टी फाइव थाउजेंड लॉट्स का ओपन इंटरेस्ट आपको दिखेगा, एटीन थाउजेंड एट हंड्रेड का स्ट्राइक है आपका यहाँ पे। तो नाइनटीन थाउजेंड के नीचे जो स्ट्राइक है जहाँ हमें सपोर्ट देखने को मिल सकता है वो नाइनटीन एटीन थाउजेंड नाइन हंड्रेड और एटीन थाउजेंड एट हंड्रेड का लेवल है। इसी के बीच से निफ्टी में आज बाउंस देखने को मिला है, रिकवरी देखने को मिली है। कि trading रेंज क्या दिखाई पड़ रहा है निफ्टी की, तो जो फिलहाल trading रेंज निफ्टी का दिखाई पड़ रहा है एटीन थाउजेंड नाइन हंड्रेड का आपका लोअर रेंज दिखाई पड़ रहा है और 19,200 का ये हायर रेंज दिखाई पड़ रहा है। तो इसके बीच निफ्टी अभी फिलहाल ट्रेड कर सकता है। पिवट स्ट्राइक की बात करेंगे तो इसके बीच में जो 19,000 का स्ट्राइक है यह निफ्टी के लिए पिवट स्ट्राइक होने जा रहा है, मेक और ब्रेक लेवल होने जा रहा है। आप यहाँ देखेंगे 81,000 लॉस का ओपन इंटरेस्ट आपको कॉल साइड में दिखाई पड़ रहा है और 1,08,000 लॉस का ओपन इंटरेस्ट पुट साइड में दिखाई पड़ रहा है। तो ये इसके ऊपर टिकेगा तो 19,100, 19,150 और 19,200 के तरफ जाएंगे। अगर इसको निफ्टी ब्रेक करता है तो एक अच्छी रैली ऊपर की तरफ हमें देखने को मिलेगी। अगर 19,000 के नीचे जाएगा तो नाइनटीन एटीन थाउजेंड नाइन फिफ्टी और 18,900 की तरफ जाएंगे। इसको ब्रेक करेगा तो फिर हम लोग 18,800 की तरफ जा सकते हैं। अगर हम इधर कॉल साइड के स्ट्राइक को देखेंगे तो यहाँ पे हमें अनवाइंडिंग होते हुए दिखाई पड़ रहा है, एक तरह से दिखाई पड़ रहा है कि यहाँ पे कॉल राइटर थोड़े से ट्रैप अपने आप को दिखाई पड़े हैं, इसलिए वो अपने पोजीशन को छोड़ के जाते हुए दिखाई पड़ रहे हैं। यह एक पॉजिटिव साइन है निफ्टी के लिए। अगर हम चेंज की बात करेंगे तो हमें यहाँ पे ज़बरदस्त, यहाँ पे आप देखिए थोड़ी सी कॉल में साउथ कवरिंग होते हुए भी दिखाई पड़ रही है और कॉल बाइंग होते हुए भी दिखाई पड़ रही है इन सब स्ट्राइक के ऊपर। दूसरी तरफ, तरफ अगर देखेंगे तो पुट साइड में हमें पुट राइटिंग होते हुए भी दिखाई पड़ रही है। तो ये एक ऐसा इंडिकेशन है जो एक पॉजिटिव साइन दिखाई पड़ रहा है, जो बता रहा है कि जो रिकवरी आई है वो सस्टेन कर सकता है अगर निफ्टी 19,000 के ऊपर अगर रहता है। तो पीसीआर अगर देखेंगे तो 0.81 पे दिखाई पड़ रहा है निफ्टी का पीसीआर, जो कंफर्टेबल जोन में है, बता रहा है कि थोड़ी सी बाइंग हमें आते हुए दिखाई पड़ रही है। मैक्स पेन भी कंफर्टेबल जोन पे दिखाई पड़ रहा है। बिल्डअप की अगर बात करेंगे तो देखिए यहाँ पे जो मैं बात कर रहा था कि थोड़ी साउथ कवरिंग भी दिखाई पड़ रही है और कॉल बाइंग होते हुए भी दिखाई पड़ रहा है यहाँ पे, और दूसरी तरफ पुट राइटिंग भी होते हुए दिखाई पड़ रहा है। तो ये जो ओवरऑल आपको जो मार्केट का ट्रेंड दिखाई पड़ रहा है या पॉजिटिव दिखाई पड़ रहा है, कोई भी डीप इस पे आता है तो बाइंग होते हुए दिखाई पड़ रहा है ये निफ्टी के ऊपर। तो ऐसा लग रहा है जिस हिसाब का डेटा बन रहे हैं कि जो रिवर्सल है ये सस्टेन कर सकता है और एक्सटेंड कर सकता है 19,200 के तरफ। अगर उसके ऊपर टिकना शुरू करेगा तो वहां से एक आपको बड़ी रैली देखने को मिल सकती है।